हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल MJ shuttering में। दोस्तों, जब आपकी साइड पे shuttering लगती है और उसके बाद में जब लेंटर पड़ जाता है तो आप काम की तलाश करते हैं और बाई चांस ऐसा होता है अगर काम मिल जाता है तो आप साइड पे से ही उठा के दूसरी साइड पे माल डाल देते हैं। और जैसे कि काम नहीं मिलता है तो आपको पता है कि आप सारा माल टोटल खोल के अपने गोदाम पे या फिर प्लाट में ला के डालते हैं। लेकिन दोस्तों, एक बात ज़रूर ध्यान रखें, जब आप गोदाम में या प्लाट में माल ला के डालें तो आप माल को हिफाजत से रखना चाहिए आपको। जैसे कि आप प्लाई है तो प्लाइयों की कील सब बैक करवा के और साइडें हैं, साइडों की कील सब बैक करवा के और सही तरीके से सेट करना चाहिए माल को। और जब सेट नहीं होता है माल तो आप जानते हैं सारा माल जो है तो कुछ ना कुछ उस माल में छींट ज़रूर होता है। जैसे कि आप अगर उल्टा सीधा आपने माल रख दिया उसमें तो कहीं कुछ बाटम टूट गया, कहीं प्लाई टूट गई, टेढ़ी पड़ जाती है प्लाई। बत्ते अगर एक साथ नहीं रखे जाते हैं तो बत्ते टेढ़े पड़ जाते हैं, आपने देखा होगा। और बल्ली भी नहीं रखना चाहिए, बल्लियों को हमेशा बल्ली को आप खड़े करके ही रखें। और अगर हमारा माल एक जगह इकट्ठा हिफाजत से अगर लगा हुआ होगा, सही सेट होगा माल, तो देखने में भी अच्छा लगेगा कि माल हमारा हिफाजत से रखा हुआ है। तो इसीलिए दोस्तों, आप जब भी गोदाम में या प्लाट में माल रखें तो आप उससे बढ़िया तरीके से सेट करके रखें। जैसे कि हमारी दस फीट की बल्ली है एक तरफ रखें, ग्यारह फीट की एक तरफ रखें, बारह फीट की एक तरफ रखें। जैसे कि आपके पास अगर जगह ज़्यादा है तो आप माल अच्छी तरीके से रख सकते हैं। और जैसे कि माल यहाँ पर जगह कम है, थोड़ी ज़्यादा नहीं है, तो फ़िलहाल इस तरीके से भी आप माल सेट कर सकते हैं।